नमस्कार दोस्तों, sapnas home schooling यह चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम इयत्ता पाँचवीं की घटक चाचणी क्रमांक दो विषय हिंदी का पेपर देखने वाले हैं। सो चलिए देखते हैं। इधर आपको आपके पाठशाला का नाम, आपका नाम, दिनांक, बैठक क्रमांक और टुकड़ी, पर्यवेक्षक सही और परीक्षक सही लिखनी। नीचे है प्रश्न पहला, योग्य शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। सो इधर आपको शब्द दिए हुए हैं, जीवन, फसल बकरी, बीज आणि प्रणाम। सो पहला है कुछ दिन बाद वहाँ एक डैश डैश आई। दूसरा है कि किसी नदी किनारे एक डैश डैश पड़ा था। तीसरा है सबको दिल से करो डैश डैश। चौथा है डैश डैश है चलने का नाम। और आखिर में है पांचवा, इस वर्ष पूरे गांव में डैश डैश अच्छी हुई थी। तो आपको इन जो रिक्त स्थान जो यहाँ पे दिए हुए हैं उसको आपको योग्य शब्द चुनकर उनको पूर्ति करना है। सो आगे है प्रश्न दूसरा, एक वाक्य में जवाब दो। पहला है प्रश्न कि मनोहरपुर गांव में कौन रहते थे। दूसरा है बालिका दिवस कब मनाया जाता है। तीसरा, किसकी कहानी आज भी लोग भाव विभोर होकर सुनते हैं। चौथी, कौन से क्षेत्र में लड़कियां आगे बढ़ रही है। और पांचवी, बीज कहाँ पड़ा था। अब ये आपको यहाँ पे एक वाक्य में जवाब देना है। नीचे है कि प्रश्न तीसरा अ, वचन बदलकर लिखो। पहला है बात, दूसरा पौधा, तीसरा घड़ी और चौथा बच्चा। ब है उचित शब्द बनाकर लिखो। ता प पी, यहाँ पर आपको क्या करना है, उलट सुलट आपको यहाँ पे शब्द दिए हुए हैं उससे आपको उचित शब्द बनाना है। तो, तो यहाँ पे जो पहला है ता प पी, तो उससे क्या बनता है, तो पपीता ऐसा बनता है। सो यहाँ पर आपको उचित शब्द बनाकर लिखने हैं। दूसरा है यादबर, यादम्बरी, तीसरा है गिनान और चौथा है टिप्पे। सो इस तरह से आपको उचित शब्द बनाने हैं। नीचे है शब्द पढ़कर अंक लिखो, छह, ग्यारह और उन्नीस। और आखिर में देखिए ड है समानार्थी शब्द लिखो। पहला है पंछी, दूसरा है फूल और तीसरा है आंख। तो इस तरह से आपको आपका पेपर लिखने की प्रैक्टिस घर पे करनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और sapnas home schooling channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।